So hello and welcome guys, कैसे हो आप लोग? So welcome to BTech first year. और आज हम बात करने वाले लगेगा but trust me it's very easy. Let me tell you something, इस सब्जेक्ट में पास सब हो जाते हैं थोड़े से पढ़ाई के साथ, but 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 it's the most scoring subject of your first year. अगर आप थोड़ी सी मेहनत करोगे तो आप 40 टू 60 मार्क्स से पास हो जाओगे, एंड if आप ज़्यादा मेहनत करते हो तो 80 to 90 marks, sometimes 90 plus also मिल जाते हैं, एंड ये आपके एस जी पी ए में चार चांद लगा देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रो के साथ।
समय आएगा, सबसे बड़ा और सबसे लंबा छलांग हम ही मारेंगे।
सो, इस वीडियो में हम लोग सिंपली केमिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब AKTU most important questions chemistry common to all branches. ठीक है, आप किसी भी ब्रांच में होगे आपको केमिस्ट्री मिलने वाली है। अब अगर आप ध्यान से देखते हो UNIT-1, <coughs> ओके, जिसका नाम है एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर, तो मैं इसमें आपको दिखाना चाहूँगा। ये रहा आपका चैप्टर, और पहला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी है, बट अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखते हो तो एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर आपको मिल जाएगा। तो हमने अपने हिसाब से नाम रख दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चैप्टर की बात करें तो इट्स इजी चैप्टर, ठीक है, इजी टू मॉडरेट है, हार्ड नहीं कहेंगे, कहीं से भी हार्ड नहीं दिखता है। तो चलिए अब बताते हैं हम आपको। देखो, पहला है ग्रेफाइट। <coughs> जो ये क्वेश्चन है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब जनरली ये आपका 10 मार्क्स में आने वाला है, ठीक है, 10 मार्क्स से नीचे बात नहीं करता है ग्रेफाइट। 10 मार्क्स का आएगा जिसमें आपको इसका डायग्राम बनाना है, इसके फिगर जो ऐसे करके ऐसे आता है, मतलब पूरी लेयर्स अच्छे से बनाना, वो आपको मार्क्स दिलाने का बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, ठीक है। तो डायग्राम अच्छे से होना चाहिए। दूसरा है स्ट्रक्चर डायग्राम, स्ट्रक्चर की स्ट्रक्चर के बारे में आप डिस्क्राइब कर दो, क्या होता है हेक्सागोनल, कौन सा, सारी चीज़ें। उसके बाद प्रॉपर्टीज़, क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती है और उसके साथ एप्लीकेशन, ठीक है। <clears throat> इसमें मैंने एक स्टेप कम रखा है जैसे प्रिपरेशन, तो ये भी अगर आप कर देते हो that's very well and good. तो मेरी बात मानिए आप, ग्रेफाइट को मत छोड़ना, जरूर से जरूर पढ़ के जाना। दूसरा है फुलरीन। फुलरीन और ग्रेफाइट ये हमेशा कंपटीशन में रहते हैं, ये अपने आप से लड़ते रहते हैं, कभी 10 मार्क्स का ये आ जाता है और कभी 10 मार्क्स का ये आ जाता है, ठीक है। <clears throat> और साथ ही साथ इसमें भी आपको डायग्राम, प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज, एप्लीकेशन सारी चीज़ें बतानी है, ठीक है। जितना हो सके आप लिख के आओगे। जनरली जैसे ये क्वेश्चन आएगा तो अकॉर्डिंग टू मी अगर मैं होता आपकी जगह पे तो कम से कम ढाई पन्ने लिखता, ठीक है। तो आप भी ध्यान रखना कि <clears throat> इस क्वेश्चन में ढाई से तीन पन्ने मिनिमम, मैक्सिमम आप चार जा सकते हो, ठीक है, चार से पाँच। चलिए थर्ड टॉपिक की बात करें लिक्विड क्रिस्टल, ये भी one of the most important question है। आ, ओके, तो मेरी वीडियोज में आपको एक कैटेगरी मिलेगी जो कि है हंड्रेड परसेंट। तो ये आपका हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, ये आपका हंड्रेड परसेंट है। जनरली मैं सारे टॉपिक हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ इसमें, बट कुछ होंगे जो नाइन्टी, एट्टी या फिफ्टी तक जाते हैं। यह लिक्विड क्रिस्टल थर्ड, जिसमें आपको डायग्राम, प्रिंसिपल, वर्किंग, एप्लीकेशन चारों चीजें लिखनी होंगी। लिक्विड क्रिस्टल भी one of the most important questions रहा है पास्ट में और फ्यूचर में भी रहेगा। ओके, तो इसमें आपको एक चीज और मिलता है जो कि होता है क्लासिफिकेशन। कई बार दस मार्क्स का ये अकेले आ जाता है कि बताओ भाई क्या क्या है, कैसे है, ये आपका हंड्रेड परसेंट है। और कभी-कभी क्लासिफिकेशन में एक चीज में डीप चले जाते हैं, जैसे थर्मोट्रॉपिक, अ, लिक्विड क्रिस्टल के बारे में बताओ, जिसमें आपको ये तीनों बताने रहेंगे। बट उससे भी ज़्यादा जो है ये निमेटिक और स्मेक्टिक आपस में डिफरेंस लेके आते हैं, जो आपका जनरली पाँच में भी आ सकता है और दस मार्क्स में भी आ सकता है। पाँच में आ सकता है तो एक क्वेश्चन और आएगा उसके साथ, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ये भी करके जाना, ये भी आपका हंड्रेड परसेंट की कैटेगरी में है। अब बात करते हैं crystal imperfection, one dimensional, two dimensional और इम्परफेक्शन इन सॉलिड। ये आपका one of the most repetitive question है, प्लीज इसको मत छोड़ना, ठीक है, इसको करके जाओ, ठीक है, क्योंकि ये कई बार आपको मिल जाएगा और उस टाइम पे फिर बुरा लगेगा अगर छोड़ के जाते हो तो। तो वन डायमेंशनल और टू डायमेंशनल जरूर कर लेना, ठीक है, कई बार पूछा गया है। उसके बाद stoichiometric defect and non stoichiometric defects, जिसमें आपका फ्रेंकल एंड शॉटकी डिफेक्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आप कर लेना। मैं इसमें आ, मैंने पहला चैप्टर है और इसलिए मैंने इसमें कोई नाइन्टी एट्टी वाले रखे नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग सिक्स टॉपिक की और लास्ट टॉपिक की, जो है एमओटी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम, जिसमें आपको बॉन्ड ऑर्डर फाइंड करना है और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। देखो अब ये छह टॉपिक है और ये जितने मैंने यहाँ लिखे हैं, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, इनका आपको डायग्राम देख लेना है, इनका आपको आ, कौन से मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है, पैरा है या डाया है, ये आपको देख लेना है। इनके सारी चीज़ें जितना हो सके आप इनका बॉन्ड ऑर्डर निकालना सीख लेना। बॉन्ड ऑर्डर आता है आपका कई बार दो मार्क्स में पूछा जा सकता है, दस मार्क्स में पूछा जा सकता है, तो प्लीज़ छोड़ के नहीं जाना, बस इतने एलिमेंट्स जरूर से जरूर कर लेना और बाकी अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखना। Bond order is nothing but a concept, ठीक है। दो मार्क्स <clears throat> दो मार्क्स में आएगा, बहुत ईजी आता है, ठीक है।
तो बस इतना ही है इसमें। और लास्ट जो मेरा सजेशन है, read full chapter if possible. ये मैं जनरली हर सब्जेक्ट में बोलता हूँ कि ये आपको करना है कंपलसरी, बट यहाँ पे इफ पॉसिबल ये इसलिए क्योंकि इट्स अ रियलिटी, आपके जो केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं वो एक दूसरे से लिंक नहीं है, ठीक है। तो अगर आप ये चैप्टर पूरा नहीं करोगे तो ऐसा नहीं होगा कि आप दूसरा वाला नहीं कर पाओगे, ठीक है। सो दैट्स इट, इतना ही है इंपॉर्टेंट, और मैंने सारे हंड्रेड परसेंट बताए हैं और आपको सारे करके जाने हैं, ठीक है। अगर इस चैप्टर में से देखो, इस चैप्टर में से आपको बीस से पच्चीस मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, जनरली ट्वेंटी मार्क्स, ट्वेंटी से कम नहीं आते। ट्वेंटी में आपका एक क्वेश्चन अकॉर्डिंग टू मी इन तीन क्वेश्चंस में से फिक्स है, ठीक है। Graphite, fullerene, liquid crystal, that's fix, दस मार्क्स का। बट जो दस मार्क्स का और रहेगा वो आपके इन तीन क्वेश्चन में से कोई भी आ सकता है। कभी कभी ये सी ओ पूछ सकते हैं, एन ओ पूछ सकते हैं, ये भी दस मार्क्स में आ सकते हैं, या इसके डायग्राम, बॉन्ड ऑर्डर, सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये करके जाओ, इतना करके जाओ और आप अच्छा करके आओगे, ठीक है। बस इतना ही इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई, टॉपिक्स इंपॉर्टेंट लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलना। कमेंट सेक्शन में अगर आपका थैंक यू आता है तो मुझे अच्छा लगता है, तो प्लीज़ वो भी कर देना। चलिए मिलते हैं आपसे हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहो और आप अच्छा करके आओगे, मुझे यकीन है आप पे।